स्टोरी की शुरुआत हमारी फीमेल लीड से होती है, जो कि बड़े आराम से साइकिल पर बैठकर अपने स्कूल जा रही होती है एंड मौसम काफ़ी अच्छा रहता है because ये सीज़न स्प्रिंग का रहता है तो बड़े आराम से स्कूल जा ही रही होती है। तभी उसे पता चलता है कि यार वो तो अभी ढलान पर है एंड उसका बैलेंस है वो बिगड़ने वाला है, जिसके बाद उसका बैलेंस सच में बिगड़ जाता है। और वो जब ब्रेक लगाने के लिए होती है तो मैडम को पता चलता है कि बाइक में तो ब्रेक ही नहीं है, अब क्या होगा, और उसका कंट्रोल भी नहीं बन पाता, जिसके बाद बंदरों की तरह उछलती है। इतने में ही हमारे मेन लीड का इंट्रोडक्शन हो जाता है। वो जब फीमेल लीड को गिरता हुआ देखता है तो उसे भाग कर अपनी बाहों में ले लेता है एंड अपना कैमरा है वो उसे दूरी फेंक देता है, मतलब बेचारे कैमरे की कोई कदर नहीं। दोनों में रोमांटिक सीन तो चलते ही हैं। हमें लगता है ये main lead and female lead का फर्स्ट एनकाउंटर है। यार एब्सोल्युटली not. इन दोनों की बात करें, दोनों की केमिस्ट्री काफ़ी लंबी है। ये दोनों एक ही दिन पैदा हुए थे और साथ में अच्छे खासे पड़ोसी भी हैं। इनके मम्मी पापा की जो बॉन्डिंग है वो काफ़ी तगड़ी है और ये दोनों एक साथ ही पले बड़े हैं। इनके रूम ही पास पास में ही होते हैं, तो ये बिल्कुल रोमियो जूलियट की तरह एक दूसरे से बातें करते थे। इन दोनों की जो फ्रेंडशिप है वो बिल्कुल बेस्ट फ्रेंड वाली है और ये दोनों एक दूसरे की हर छोटी बड़ी बात जानते हैं। नाम की बात करें तो हमारी फीमेल लीड का नाम है हायरिम, हमारे मेल लीड का नाम है गिसेओक। तो यहाँ पर गिसेओक हायरिम से कहता है कि हायरिम काफ़ी दिनों से नहीं देखा तुम्हें। तभी हायरिम कहती है पागल रोज़ तो देखते हो। हायरिम की साइकिल आज ही खराब हो जाती है, जिसके बाद गिसेओक अपनी बाइक लेकर उसके घर के सामने खड़ा हो जाता है। दरअसल ये दोनों एकदम पड़ोसी ही हैं, जैसा कि मैंने पहले बताया हुआ है। गिसेओक कहता है कि तुम्हारी साइकिल सच में खराब हो गई, तो हायरिम कहती है कि हाँ अब तुम्हें मुझे लिफ्ट देना होगा। इसके बाद गिसेओक उसे इशारे करता है कि आओ मेरे पीछे अगर बैठ जाओ। मन में वो सोचता है कि यार काफ़ी रोमांटिक सीन बनने वाला है, बट हायरिम कुछ ज़्यादा ही स्मार्ट होती है, वो साइकिल खुद चलाती है एंड बेचारे गिसेओ को अपने पीछे बिठा लेती है। तभी गिसेओ को पीछे बैठकर नर्वस होता है और कहता है कि यार मैं लड़की हूँ या ये। वो उसे होल्ड करने की जगह ढूंढ रहा होता है कि यार मैं कहाँ से पकड़ूँ, कंधे से पकड़ूँ, कमर से पकड़ूँ, ऑकवर्ड नहीं हो जाएगा। तभी यहाँ पर हायरिम देख लेती है, वो कहती है कि पागल तुम मेरा बैग होल्ड कर सकते हो, मैं बैग के साथ ही जुड़ी हुई हूँ। इसके बाद वो बिना कुछ कहे उसका बैग होल्ड कर लेता है। स्कूल के लिए दोनों काफ़ी ज़्यादा लेट हो रहे थे, तो गिसेओक जैसे जैसे कर कर हायरिम को दीवार से ऊपर निकाल देता है। जब हायरिम दीवार पर से कूदने वाली होती है तब यहाँ पर हमारे सेकंड मेन लीड की एंट्री होती है। इसका नाम है कियोंग। दरअसल वो यहाँ पर स्मोक कर रहा होता है। जैसे ही हायरिम वहाँ से उछल कर नीचे गिरने वाली होती है, यहाँ पर दोनों मेन लीड सोचते हैं कि हम अपनी हीरोइन को बचा लेते हैं, बट दोनों ही नाकाम हो जाते हैं। तभी जब कियोंग हायरिम को फर्स्ट टाइम देखता है तो उसे लव एट फर्स्ट साइट हो जाता है, जबकि हायरिम के दिल की घंटी तो अभी नहीं बजती।
इसके बाद जब वो हायरम को उठाने के लिए होता है तो गीसेओक बीच में आ जाता है। वो कहता है कि भाई यार अभी अभी तो आए हो, अभी से हाथ साफ करना बंद कर दो। जिसके बाद वो गीसेओक को दूर धकेलता है एंड हायरम को लेकर चला जाता है। स्कूल में टीचर इंट्रोडक्शन करवाते हैं, न्यू ट्रांसफर्ड स्टूडेंट है और हायरम क्लास की टॉपर रहती है, तो सबसे पहले टीचर हायरम से ही उसका इंट्रोडक्शन करवाते हैं। हायरम से पहले ही लव एट फर्स्ट साइट हो चुका था, तो जब प्रेसिडेंट की बात सुनता है तो वो तो और भी ज़्यादा खुश हो जाता है। होंग और हायरम की अच्छी खासी बॉन्डिंग भी दिखता है। ये देखकर उसे पता लग जाता है कि यार इन दोनों की फ्रेंडशिप तो काफ़ी तगड़ी है। यहाँ पर हायरेम गिसियो के शू टाई कर रही होती है और गिसियो उसे उसकी हेयर टाई देता है। यहाँ पर ग्योंग भाई साहब की नज़रें तो हायरेम से हटती ही नहीं है। हायरेम लेट नाइट स्टडी करती है, उसका ये रूटीन रहता है और साथ साथ में गिसियोक भी उसके साथ रुकता है, जबकि उसे पढ़ना लिखना तो कुछ नहीं होता है। दरअसल गिसियोक पढ़ाई में इतना अच्छा नहीं है अकॉर्डिंग टू हायरेम। दरअसल क्लास में ऐसे कॉम्पिटिशन होता है जिसमें गिसियो को कुछ भी पता नहीं चल रहा था कि वो इसमें क्या लिखे, तो उसके कमीने दोस्त उसको एक सलाह देते हैं कि तू यार अपनी गर्लफ्रेंड या फिर लव इंटरेस्ट के बारे में लिख ही दे। और जब गिसियो ये लिखने के लिए नहीं होता तो उसके दोस्त ये करते हैं कि उसका पेज वेज लेकर उस पर ही सब कुछ लिख देते हैं एंड उसे पता भी नहीं चलता कि यार इन दोनों ने क्या क्या इस पर लिख दिया है। बट वो ज़्यादा माइंड भी नहीं करता। लेकिन जब टीचर उसे बुलाते हैं एंड उसके ऐसे को रीड करते हैं तो उन्हें भी थोड़ी शर्म आ जाती है। वो कहते हैं कि भाई अभी तुम बहुत छोटे हो, पढ़ाई लिखाई कर लो तो इसमें तुम्हारा भला होगा, गर्लफ्रेंड बनाकर तुम कहीं वीआईपी नहीं बनने वाले। गीसियो की बात करें तो उसका हायरिम पर सुपर डुपर वाला क्रश रहता है काफ़ी सालों का, बट हायरिम ने उसे उस नज़र से कभी भी भाव नहीं दिया। जब वो रात को फिर से ऐसे लिख रहा होता है तभी हायरिम उसके घर पर आती है एंड उसे नूडल्स खाने के लिए बोलती है। साथ साथ में वो दोनों मूवी भी देखते हैं। गीसियो को अपना लिखा हुआ ऐसे याद आता है जिसमें उसने रोमांटिक एंड किस वाले टॉपिक पर काफ़ी फोकस किया था। तभी वो हायरम से इसके बारे में पूछता है और वो दोनों मूवी भी ऐसी ही देख रहे होते हैं। इसी टॉपिक पर बात करने वाला होता है तभी हायरम उससे कहती है ये बिल्कुल भी नहीं पसंद कि एंडिंग किस पर या फिर किसी वार्म हक पर हो। ऐसे में ऐसा लगता है कि एंडिंग अभी हुई ही नहीं है, अभी स्टोरी कहीं और जाने वाली है। सब बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है, इसमें स्टोरी कॉम्प्लिकेटेड बन जाती है। तभी यहाँ पर किसी को उस पर गुस्सा होता है, वो कहता है कि तुम कैसी लड़की हो, तुम्हें रोमांटिक सीन पसंद नहीं है और तुम यहाँ पर ही मूवी देख रही हो, तुम हो कैसी। रोमांटिक सीन इतने ज़्यादा अच्छे होते हैं, अगर वो नहीं हो तो मूवी कैसे आगे चलेगी। तभी यहाँ पर हायरम कहती है कि ओ हेलो, तुम्हें इतनी जल्दी क्या हो गया। हायरम अपने घर जाती है जहाँ पर अपने डैड के मैसेजेस को पढ़ती है एंड उसे थोड़ा अजीब सा फील होता है। उसे लगता है कि यार डैड को ऐसे मैसेज कौन कर सकता है। उसे अपने डैड का अफेयर वफेयर होने का थोड़ा सा शक हो जाता है। आफ्टर दैट जब वो ये सब स्कूल में जाते हैं तो यहाँ पर गियोंग हायरम के पास आ जाता है और वो उसे एक हेल्प माँगता है।
वो कहता है कि उसे पीटी टीचर को ढूंढना है तो क्या तुम मेरी हेल्प करोगी? तभी ग्योंग कहता है कि मैं हूँ ना, मैं तुम्हारी हेल्प कर दूंगा। बंदा स्मार्ट रहता है, वो कहता है कि एक मिनट, मुझसे तो टीचर ने ये कहा है कि मुझे कोई दिक्कत हो तो हायरिम मेरी हेल्प करेगी, तो तुम बीच में क्यों चक रहे हो। वो उसे पकड़ता है वहाँ से ले जाता है। वो कहता है कि भाई मेरे सामने स्मार्ट बनने की कोशिश मत किया कर, हायरिम के मामले में तो बिल्कुल नहीं। आफ्टर दैट हम हायरिम को देखते हैं जिसको अपने डैड पर शक तो हो ही चुका था। वो जाकर अपने डैड का पीछा करती है एंड सरप्राइजिंगली उसे पता चलता है कि डैड किसी और वुमन से मिलने के लिए गए हैं। इसके बाद वो जब वो उन्हें एक साथ एक रूम में जाते हुए देखती है तो बेचारी का दिल और भी ज़्यादा टूट जाता है। वो जाकर गेट से चिपक जाती है एंड सुनने की कोशिश करने लगती है कि अंदर क्या हो रहा है। तभी यहाँ पर ग्योंग की एंट्री होती है एंड यहाँ पर एक और कोइंसिडेंस ये रहता है कि डैड तो हायरिम के हैं लेकिन मॉम ग्योंग की रहती हैं। दोनों बैठ कर परेशान होने लगते हैं एंड ग्योंग हायरिम से सॉरी बोलता है, बट पता नहीं ये बंदा उसे सॉरी क्यों बोल रहा है। यहाँ पर हायरिम जोर जोर से रोने लगती है। उसे लगता है कि उसके डैड उसकी मॉम को चीट कर रहे हैं, this is not fair. Dad and aunty की बात सुनती है तो उसे पता चलता है कि नहीं यार ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ पर तो डैड किसी और ही काम से आए हुए हैं। उसे लगता है कि यार मेरे डैड मेरी मॉम को चीट कैसे कर सकते हैं, इतना प्यार करते हैं। इसके बाद ग्योंग यहाँ पर हमारी हायरिम से थोड़ा सा फ्लर्ट करता है एंड उसे अपने साथ लंच में इन्वाइट करता है। इसके बाद ये दोनों साथ में लंच करते हैं। ग्योंग पूरी पूरी कोशिश करता है हायरिम को इम्प्रेस करने के लिए और उसे कहता है कि जब मैं तुमसे ऐसी बातें करता हूँ तुम्हारा हार्ट बाउंस नहीं होता। तभी हायरिम कहती है कि बाउंस नहीं, मेरा तो नहीं होता। तभी ग्योंग कहता है कि ओके दैट्स ऑल राइट, मैं अब दोबारा नहीं पूछूंगा। गीसियो को पता चलता है कि हायरिम आज घर पर नहीं है, वो तो आज गीसियो के साथ लाइब्रेरी जा रही है। उनको लगता है कि नहीं यार वो तो लाइब्रेरी नहीं गई है, मैं तो यहाँ पर हूँ। अंदाजा हो जाता है कि कहीं हायरिम ग्योंग के साथ तो नहीं गई है। इसके बाद जब वो हायरिम को कॉल करता है तो हायरिम अभी ग्योंग के साथ रहती है एंड इन दोनों में बॉन्डिंग थोड़ी थोड़ी अच्छी हो गई थी। तो गीसियो का फोन कट कर देती है एंड जब वो घर आती है तो गीसियो उसके घर पर ऑलरेडी प्रेजेंट रहता है। फिर वो उससे कहता है कि अच्छा तो तुम लाइब्रेरी गई थी। तब भी हायरिम कहती है कि हाँ मुझे बहुत सारा पढ़ना था इसलिए मैं लाइब्रेरी गई थी। उसे पता रहता है कि वो बेकार में झूठ बोल रही है, जबकि गीसियो को सब कुछ पता है। और जब अपने रूम में बैठी होती है तो वो बहुत ही ज़्यादा गिल्टी फील कर रही होती है बिकॉज उसने गीसियो को नहीं बताया, उसे फंसा कर वो ग्योंग के साथ थी, उसने उसके साथ इतना टाइम स्पेंड किया। और जब वो खुद से बातें करती है तो वो सोचती है कि यार मैं गीसियो के लिए गिल्टी फील क्यों कर रही हूँ। अगले दिन गीसियो की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब रहती है, वो काफ़ी ज़्यादा बीमार रहता है। इसके बाद जब हायरिम से टच करती है तो उससे कहती है कि पागल तुम तो बीमार हो, तुम्हें हॉस्पिटल जाना चाहिए। तभी गीसियो कहता है कि यार तुम मेरे साथ चलो ना। तभी हायरिम कहती है कि एक मिनट, क्या तुम छोटे बच्चे हो जो मैं तुम्हारे साथ जाऊँ। इसके बाद जब रात हो जाती है तो गीसियो तो बीमार रहता है एंड वो हॉस्पिटल गया था तो हायरिम को लेने के लिए नहीं आ पाता। वो हायरिम साइकिल के पास बैठी होती है। इतने में ही यहाँ पर ग्योंग आ जाता है, वो अम्ब्रेला लेकर सामने खड़ा हो जाता है और वो हायरिम से कहता है कि क्या हम वॉक कर कर घर जा सकते हैं। तभी एक मिनट की साइलेंस के बाद हायरिम मान जाती हैं। ये दोनों खुशी खुशी एक साथ वॉक करते हुए घर जाने लगते हैं। वैसे ये इंसिडेंस ध्यान रखना, आगे ये मिसअंडरस्टैंडिंग बढ़ाने में सबसे ज़्यादा काम आने वाला है। ये दोनों एक साथ घर जा ही रहे होते हैं, तभी यहाँ पर गियोंग हायरन को घर के बाहर छोड़ता है एंड उससे इधर उधर की बातें करता है एंड उससे पूछ ही लेता है कि तुम्हें पता ही है मैं तुम्हारे लिए क्या फील कर रहा हूँ एंड तुम्हें हिंट तो मिल ही गई होगी, बट बीइंग स्ट्रेट फॉरवर्ड मैं तुमसे सीधी बात ये कह देता हूँ कि आई लाइक यू. तभी यहाँ पर वो हायरिम का जवाब सुनने के लिए होता है तो हायरिम सामने दिखती है, उसका जवाब हमें अभी नहीं बताया जाता। तो देखते हैं कि आगे स्टोरी में क्या होने वाला है। तो गाइस नेक्स्ट पार्ट के लिए वेट करना, नेक्स्ट पार्ट जल्दी ही अपलोड कर दूंगी, आई होप कल तो आ ही जाएगा। एंड रही बात lovethewayyouare, अगर आप लोग उस सीरीज़ को कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कह देना, मैं उसे भी कंप्लीट ज़रूर कर दूंगी अगर आप लोग चाहते हो तो, नहीं तो हम इसी सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and please subscribe my channel and also hit the bell icon ताकि आप कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना करें। वैसे ये बात कहना मैं हमेशा भूल जाती हूँ, सब्सक्राइब तो कर ही लिया करो यार।